नमस्कार दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज जो रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने जाना है वो रेसिपी है पनीर बटर मसाला। आइए आज हम इसको आप लोग के साथ बनाते हैं। तो पनीर बटर panner butter masala बनाने के लिए दो प्याज, पाँच छः टमाटर, अगर इक्वल साइज के हो तो दो के इक्वल चार टमाटर, मेरे छोटे छोटे टमाटर थे इसीलिए हम पाँच छः लिए हैं। और दस कली लहसुन का हाफ इंच अदरक, अगर आप अदरक खाते हैं तो एक इंच लीजिए, हम अदरक बहुत कम यूज करते हैं इसीलिए हाफ इंच अदरक है। और टू टेबल स्पून इसमें हम डाले हैं दो चम्मच घी, देसी घी, ये प्योर घी है घर का। और उसमें फिर एक छोटी इलायची फोड़ के डाले हैं, एक साबुत लाल मिर्च, एक हरी मिर्च, दो तेज़पत्ता और चार पाँच लौंग और अदरक जो हम चॉप करके रखे थे सो, और फिर लहसुन दस कली था और जो प्याज था उसको हम बारीक काट लिए थे और फिर उसको डाल करके हल्का सा एकदम पकाना है, इसको जलाना नहीं है, ओवर कुक नहीं करना है। तो जब तक मेरा प्याज पक रहा है तब तक के लिए कुछ हम जो है मसाला वगैरह वो मिला लेते हैं। तो कश्मीरी लाल मिर्च, जीरा पाउडर और चार चम्मच दही, एक एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, जीरा पाउडर, एक चम्मच हल्दी और चार चम्मच दही को अच्छी तरीके से हम फेंट लेंगे। उसके बाद देखिए ये जब सिक्सटी परसेंट पक जाए प्याज तो इसी समय पे डाल देना है। तो ये टाइम जो है ना ये ज़रूर ध्यान में रखना है कि ओवर कुक नहीं करना है किसी भी म, मसा, ये मसाले को। तो उसके बाद दो तीन मिनट तक हम रेगुलर चला लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा इसमें हम बटर ऐड करेंगे क्योंकि ये है बटर मसाला, तो बटर तो भाई इसमें जाएगा ही जाएगा, क्योंकि बटर जाएगा तभी तो टेस्ट आएगा। तो कोई भी मसाला और मटेरियल दीजिएगा तभी टेस्ट आएगा। तो इसमें बटर चला गया। अब अच्छी तरीके से दो तीन मिनट और पकेगा। उसके बाद दस से पंद्रह काजू है जो कि हम डायरेक्टली ऐसे ही डाल दिए हैं, इसको हम सोक वगैरह नहीं किए हैं। और बस काजू जाने के बाद इसमें हम जस्ट तुरंत बाद इसमें ऐड करेंगे टमाटर। तो टमाटर डाल करके फिर हम उसको भी अच्छी तरीके से चला लेंगे। काजू को रोस्ट नहीं करना है, भुनना नहीं है, बस ऐसे ही एक डेढ़ मिनट तक चला लेंगे तब ताकि प्याज, दही और काजू, लहसुन वगैरह जो भी है अच्छी तरीके से एकदम पक जाए। और ये देखिए टमाटर जो चार पाँच था ना, जितना आप प्याज डाल रहे हैं उससे दुगना आप टमाटर डालिएगा, उससे कम नहीं डालना है। तो टमाटर डालने के बाद इसमें नमक डाल दिए हैं और फिर इसको भी ओवर कुक नहीं करना है। अब इसमें हम डालेंगे देगी मिर्च, क्योंकि अगर सारे मटेरियल मीठे वाले जा चुके हैं तो इसमें कुछ तीखा तो होना ही चाहिए। तीखा के लिए हम कुछ नहीं डाले थे, बस दो मिर्च ही डाले थे। तो अब डालेंगे हम इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च और उसको भी एक दो मिनट तक चलाएँगे। थोड़ा सा टमाटर सौटे हो जाए उसके बाद फिर हम उसमें डालेंगे उससे दो कटोरी पानी।
जिसमें कि अच्छी तरीके से डूब जाए मेरा मटेरियल। उसके बाद फिर हम इधर गर्म पानी चढ़ा दिए, गर्म पानी में नमक डाल करके उबाल आने देंगे। उसके बाद जो भी पनीर है उसको हम डाल चुके हैं, क्योंकि पनीर मेरे पास ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बचा हुआ था तो जितना भी पनीर था, पर सभी घरों का नियम होता है कि सब्जी से ज़्यादा ग्रेवी जाता है खाने में तो इसीलिए ग्रेवी मेरा थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में बना हुआ है, पनीर कम है तो डोंट माइंड, जिसको जिस चीज़ का ज़्यादा ज़रूरी हो वो वैसा डाल सकते हैं, आप पनीर ज़्यादा मात्रा में डाल सकते हैं। तो फिर से हम एक क्यू डाले हैं बटर का, उसके बाद चॉप किया हुआ एक अनियन डाले हैं, बहुत ज़्यादा प्याज हम नहीं डाले हैं, बस एक छोटा सा प्याज बारीक कटा हुआ डाले हैं। इसको इस तरीके से बारीक तरीके से काटेंगे और इसको भी हम पका लेंगे 80 परसेंट। ओवर कुक इसे भी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा इसको रोस्ट नहीं करना है, ब्राउन गोल्डन कुछ नहीं करना है। जब तक ये पकता है तब तक फिर हम टमाटर का भी चॉपिंग कर लेते हैं। तो एक टमाटर भी हम डालेंगे, ये भी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, ये भी टमाटर डालेंगे हम एक ही। तो एक टमाटर एक प्याज अच्छी तरीके से भून लेंगे बटर के साथ, ये बटर में ही बनाना है। और उसके बाद जो हम प्याज वगैरह पहले जो प्यूरी बनाए थे ना, उसको हम पीस लिए हैं, पीस करके और उसको छान दे रहे हैं। अगर आपका इच्छा है स्टेनर करने का तो छान सकते हैं, नहीं अगर करना है तो फिर आप ऐसे ही इसको सीधा सीधी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो प्याज और टमाटर पक रहा है, उसी में हम ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च ताकि इसका कलर अच्छा आए। तो कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर बस ज़्यादा नहीं, आधा चम्मच डाले हैं। और उसी में फिर हम डाल देंगे छना हुआ प्यूरी, आप चाहे तो डायरेक्ट भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस उससे टमाटर वगैरह का छिलका जो है ना वो निकल जाता है। और फिर इसमें हम ऐड करेंगे कस्तूरी मेथी रोस्ट किया हुआ, डायरेक्ट नहीं रोस्ट किया हुआ था, और उसको हल्का सा हाथों से मसल लेना है, रगड़ लेना है, प्यार से सहला देना है। उसके बाद फिर चारों तरफ फैला देना है। तो ये कस्तूरी मेथी गया, उसको भी दो तीन मिनट तक पका लेंगे। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे जो पनीर था। तो ये देखिए पनीर भी गया, तो आप देख सकते हैं पनीर कम और ग्रेवी ज़्यादा है। तो अक्सर घरों में यही होता है कि ग्रेवी का डिमांड ज़्यादा होता है, तो हम ग्रेवी जान करके ज़्यादा मात्रा में बनाए हैं। आपका ज़रूरत अगर कम हो तो कम बनाएं, ठीक है ना। तो फिर और आगे का प्रोसेस, इसको आराम से तीन चार मिनट तक पकने देंगे, एकदम आराम से धीमी धीमी आंच पे, क्योंकि तेज़ आंच अगर कीजिएगा ना तो एक भी ग्रेवी आपका नहीं रहेगा कढ़ाई में, सारे ग्रेवी वो जो बबल्स निकल रहा है ना उसके माध्यम से पूरे प्लेटफॉर्म पे फैल जाएगा, दीवार पे फैल जाएगा। तो इसको जब भी बनाए तो धीमी आंच पे बनाए और घी और बटर देने में कोई कंजूसी नहीं करे, अच्छी तरीके से डालें, आपका सब्जी बहुत ही टेस्टी लाजवाब होगा। और ये है ग्रेवी का टेक्सचर ऐसा ही होना चाहिए। तो ये बन, रेसिपी बन करके रेडी है। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूले। पूरे वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।